नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आज की इस एक और नई वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यदि दोस्तों आपका pan card जो है वो किसी कारणवश टूट जाता है या फिर खो जाता है तो ऐसी सिचुएशन में आप दोस्तों अपने pan card को दोबारा से रिप्रिंट करवा सकते हैं, वो भी अपने खुद के मोबाइल से अप्लाई करके या फिर अपने लैपटॉप के थ्रू अप्लाई करके। दोस्तों कैसे रिप्रिंट करवाना है, दोस्तों जब भी कभी हमारा pan card टूट गया या खो गया या किसी कारणवश दोस्तों कहीं भी गुम हो जाता है तो दोस्तों हमें उसमें क्रैक्स वगैरह या फिर स्क्रैचेस आ जाते हैं, तो हमें नया pan card reprint कराने की ज़रूरत होती है। दोस्तों इसे आप देख सकते हैं मेरा pan card जो खो गया है और वो मिल नहीं रहा है। दोस्तों आपको इसका रिप्रिंट करवा लेना है। रिप्रिंट कैसे करवाते हैं, एप्लीकेशन कैसे फॉर्म सबमिट करते हैं, इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों आपको pan card reprint करवाने के लिए आपको उसका नंबर याद होना चाहिए और दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि आपका जो pan card है वो आपका किस कंपनी से बनाया हुआ है। इनकम टैक्स के लिए दो कंपनियां काम करती हैं, पहला nsdl और दूसरा है UTI। दोस्तों आपको ये पता होना चाहिए कि दोस्तों हमारा जो pan card है वो किसके थ्रू बनाया हुआ है और pan card जब हमें पता होगा कि हम किसके थ्रू बनाया हुआ है तो हम आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करते हैं, चलो दोस्तों बिना किसी वेस्ट टाइम के आपको लेके चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और वहाँ पर दोस्तों आपको बताते हैं कि कैसे आपको अप्लाई करना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक करें। चलिए दोस्तों बिना किसी वेस्ट टाइम के लेके चलते हैं स्क्रीन पर।
Pan card reprint करने के लिए आपको अपने मोबाइल में या फिर डेस्कटॉप साइट में कोई भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको रिप्रिंट आपको reprint pan card, तो दोस्तों reprint pan card पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि आपका जो pan card है वो UTI से बना हुआ है या फिर आपका nsdl से। UTI और nsdl क्या है दोस्तों, ये दोनों कंपनियां हैं, वो दोस्तों काम करती हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के लिए, जहां से आपका pan card जारी किया जाता है। दोस्तों आपको अपना pan card रिक्वेस्ट करेंगे तो दोस्तों आपको रिप्रिंट करने के लिए, तो यहाँ पर दोस्तों आप nsdl से भी कर सकते हैं और UTI से भी। दोस्तों मेरा pan card जो है वो UTI से बनाया हुआ है, तो दोस्तों मैं यहाँ पर UTI पर रिक्वेस्ट डालूंगा। तो इसको मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ UTI वाले वेबसाइट पर। यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर वेट कर लेते हैं। तब तक दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और चैनल पे सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों आप वीडियो को लाइक करें और जिससे आपको यहाँ पर नॉलेजेबल वीडियो मिलती ही रहती हैं। दोस्तों यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करते हैं और यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन आ जाता है पैन सर्विस पोर्टल जो है UTI का ओपन हो गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे दोस्तों आप नीचे की तरफ यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको PAN card for all financial transaction के लिए यहाँ पर दोस्तों आपको मिलता है देखने को। इनकी वेबसाइट दोस्तों इस तरीके से ओपन हो जाएगी और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर reprint pan card का ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर pan card के रिप्रिंट पे क्लिक कर देना है।
जैसे आप रिप्रिंट पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको डिटेल फिल करने के लिए बोला जाता है कि जो भी आपकी डिटेल रहेगी pan card की वो आपको यहाँ पर फिल करनी है। दोस्तों आपको pan card नंबर यहाँ पर डाल देना है, तो जो भी pan card नंबर रहेगा वो नंबर आपको यहाँ पर फिलअप करना है। नंबर फिलअप करने के बाद में दोस्तों आपको नीचे की तरफ यहाँ पर दोस्तों अपना आधार कार्ड का नंबर डालना है। तो मैं नंबर डाल देता हूँ यहाँ पर, ये मैंने नंबर डाल दिया। और इसके बाद दोस्तों आपका डेट ऑफ मंथ यहाँ पर डालना है, जो भी आपकी डेट ऑफ मंथ रहती है तो वो आपको यहाँ पर नंबर आपने डाल देना है। और उसके बाद आपको डेट ऑफ ईयर डालना है। इतना डालने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे की तरफ जाना है और यहाँ पर दोस्तों आपको कैप्चा कोड जो मिलता है उसको आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। कैप्चा कोड फिलअप करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर सबमिट वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने यहाँ पर आपका pan card वेरीफाई हो जाएगा, कॉन्टैक्ट डिटेल वेरीफाई है, ओके पर क्लिक करेंगे। और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर PAN card, mobile number, email ID वगैरह चीज़ें, आपकी कम्युनिकेशन एड्रेस वगैरह सारा आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसके बाद ये सारी डिटेल आप चेक कर सकते हैं। आपका जो pan card होता है उसका आपको यहाँ पर दो डिजिट पहले के और तीन डिजिट बाद के दिखाई देते हैं पिछले। सेम आपको mobile number में भी यही दिखता है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी डिटेल्स रहेगी वो कुछ आपको दिखेगी जो कि आपको वेरीफाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कैप्चा कोड जो दिखाई दे रहा है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। तो यहाँ पर मैं कैप्चा कोड डाल देता हूँ और इसके बाद ये कैप्चा कोड डालने के बाद में दोस्तों आपको आपको नीचे की तरफ यहाँ पर कंसेंट दिखाई दे रहा है या here by confirm, तो यहाँ पर ऑथेंटिकेशन के लिए आपको टिक कर देना है। और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ओटीपी वाला जो ऑप्शन है इसको आपको टिक करना है। तो ये दोस्तों यहाँ पर ओटीपी पर मैंने क्लिक कर दिया, यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे और आपके रजिस्टर्ड mobile number पर एक ओटीपी भेज दिया जाएगा और वो ओटीपी आपको लेकर के यहाँ पर डाल देना है। तो ओके पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे और ओटीपी आपके रजिस्टर्ड mobile number पर आ जाएगा। तो वो आपको यहाँ पर देख लेना है। तो जो आपका ओटीपी आएगा उसको आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। तो मेरा ओटीपी दोस्तों यहाँ पर आ चुका है, ये मैंने फिलअप कर दिया। और इसके बाद दोस्तों आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ध्यान रहे आपके पास रजिस्टर्ड mobile number है वो आपके पास ही होना चाहिए, तभी आप इसका ओटीपी सबमिट कर पाएंगे, अदरवाइज आपके पास ओटीपी नहीं आ पाएगा तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए सबमिट मैंने कर दिया, यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करते हैं और ये अभी आगे की तरफ प्रोसेस बढ़ जाएगा। यहाँ पर रिडायरेक्ट हो गया और यहाँ पर बोल रहा है दोस्तों आपको यहाँ पर फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट करना होता है, वो कैसे भी आप कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों पहले आपको mobile number डालना है।
तो मैं अपना mobile number यहाँ पर फिलअप कर दिया हूँ और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना मेल आईडी डालना है, जो भी आपका मेल आईडी रहेगा। तो ये मैं यहाँ पर मेल आईडी को डाल देता हूँ। मेल आईडी डालने के बाद दोस्तों आपको बिल डेस्क पर क्लिक करना है। तो ये मैंने बिल डेस्क पे क्लिक किया। इसके बाद कंफर्म पेमेंट पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप कंफर्म पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको पेमेंट के कई सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। आप क्यूआर के थ्रू, यूटीआई, यूपीआई के थ्रू या फिर आपको डेबिट कार्ड, वॉलेट या फिर नेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड वगैरह वगैरह चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। तो आप किसी भी मेथड से यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ऑप्शन करता हूँ क्यूआर का, तो ये मैं क्यूआर वाले ऑप्शन पे क्लिक किया हूँ और ये मुझे सबसे आसान लग रहा है, इस वजह से मैं शायद इसको ट्राई कर रहा हूँ। और ये मैंने मेक पेमेंट पर क्लिक किया तो यहाँ पर प्रोसेस चल रहा है और यहाँ पर दोस्तों आपको क्यूआर कोड नज़र आ जाएगा। तो इसको मैं क्लिक here scan पर क्लिक करता हूँ और इसके बाद दोस्तों स्कैन करने की कोशिश करता हूँ। और ये देखिए दोस्तों प्रोसेस के लिए आ गया है, तो मैं यहाँ पर पेमेंट कर देता हूँ। तो मैंने जो है मोबाइल से पेमेंट कर दिया है यहाँ पर और सक्सेसफुली हो गया है। और इसके बाद यहाँ पर प्रोसेस ले रहा है तो ओके पर क्लिक करेंगे। मेरा जो पेन है वो यहाँ पर जो मतलब क्या बोलते हैं रिप्रिंट के लिए चला गया है। यहाँ पर रिसिप्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये मैं यहाँ पर रिसिप्ट डाउनलोड कर लिया हूँ और यहाँ पर कुछ सेकेंड वेट करेंगे और आपका जो पेमेंट रहेगा रिसिप्ट वो आपको देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से आपका जो पैन का रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो गया है और विद इन वन वीक या फिर टू वीक के अंदर आपके घर पर आपका पैन कार्ड पोस्ट के द्वारा आपके घर पे आ जाता है। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल से या फिर अपने लैपटॉप कंप्यूटर से ऐसे आप रिप्रिंट के लिए एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं, चाहे आपका यूटीआई से बना हो या फिर एनएसडीएल से बना हो।
तो दोस्तों इस तरीके से आपने जाना कि कैसे आपको अपना मोबाइल से आपका या फिर डेस्कटॉप से अपना pan card को रिप्रिंट करना है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक जरूर करें। और मिलते हैं आपकी इस नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।